तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कि मान के चलो कि आपसे गलती से या फिर जल्दबाजी में कोई दूसरे नंबर पर पेमेंट हो जाता है यूपीआई आईडी से, तो आप आप जिसको पेमेंट करना चाहते थे उसको आपने पेमेंट नहीं किया, पर गलती से आपने और किसी को पेमेंट कर दिया है, तो अब वो अमाउंट आप कैसे रिटर्न लाओगे, वो पैसा आपका कैसे वापस आएगा। तो इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे और जानेंगे कि अगर यूपीआई में भूल से गलती से कोई पेमेंट हो गया है तो वो आप कैसे रिटर्न करेंगे। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको आगे बताया कि आपने गलती से किसी को पेमेंट ट्रांसफ़र कर दिया है या जल्दबाजी में आपने किसी और को यूपीआई से पेमेंट ट्रांसफ़र कर दिया है, तो अब ये आप वापस कैसे लाओगे, इसकी मैं आपको मेथड बताता हूँ। तो जब भी ऐसा कुछ आपके साथ होता है तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको कहीं लिख लेनी है या स्टोर करके रख लेनी है। फॉर एग्जाम्पल आपका यूपीआई आईडी, सामने वाले का यूपीआई आईडी, फिर आपका ट्रांजेक्शन अमाउंट, ट्रांज एक ट्रांजेक्शन आईडी जनरेट होगा। कोई भी यूपीआई ऐप से आप पेमेंट करोगे तो उसके अंदर एक ट्रांजेक्शन आईडी जनरेट होता है, वो आपको कहीं ना कहीं स्टोर पर कर कर रखना है। फिर टाइम ऑफ ट्रांजेक्शन, आपने कौन से टाइम पे वो ट्रांजेक्शन किया था, कौन सी डेट को ट्रांजेक्शन किया था। फिर आपको अपने बैंक स्टेटमेंट का एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, जिससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपके अकाउंट में से वो अमाउंट डिडक्ट हुई है, और आप जिस यूपीआई ऐप का यूज़ कर रहे हो उसका भी आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। इतनी चीज़ें आपको अपने यहाँ पर स्टोर करके रख लेनी है। ये चीज़ें आपको आगे जो प्रोसेस करना है उसके अंदर काम में आएगी। तो चलिए जानते हैं कि ये रिटर्न लाने के लिए हमको कौन कौन से स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। Step number one, step number one करने के लिए कोई ऐसा स्पेसिफिक टाइम पीरियड नहीं दिया गया, पर अगर मान लो मेरे साथ ऐसा होता है तो मैं step number one within a thirty minute के अंदर कर दूंगा। स्टेप नंबर वन के अंदर आपको क्या करना है कि आपने जो भी यूपीआई ऐप यूज किया है उसके हेल्प सपोर्ट को आपको कांटेक्ट करना है, भले फिर वो गूगल पे हो, जी पे हो, फ़ोन पे हो, व्हाटएवर कोई भी ऐप हो, उसके हेल्प सपोर्ट पे आपको कांटेक्ट करना है। वो सेटिंग में जाकर हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ये हर एक यूपीआई ऐप के अंदर दिया होता है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से ये सर्विस उनको देनी ही पड़ती है। या तो जैसे कि अभी स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो, ये गूगल पे का नंबर है। इस तरह से आपको हर एक ऐप का हेल्प एंड सपोर्ट नंबर मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली उसको कांटेक्ट कर सकते हैं और बता सकते हैं कि ये मेरा एक ट्रांजेक्शन आईडी है जो मैं किसी और को पैसा ट्रांसफर करना चाहता था पर किसी और को हो गया है। तो आपको उन पर एक कंप्लेन दर्ज करवा देनी है। मान के चलो कि आपको वो कंप्लेन दर्ज करवाने के बाद भी आपका पैसा रिटर्न नहीं आता, तो आपको करना है step number two. Step number two आपको with in a twenty four hour के अंदर कर देना है। अब स्टेप नंबर टू के अंदर आपको अपनी बैंक में विजिट करना है, आपको बैंक में विजिट करना है और उनको बताना है कि आप इस दिन में ये ट्रांजेक्शन कर रहे थे पर ये आपने अमाउंट किसी और को ट्रांसफर कर दिए, उसका ट्रांजेक्शन आईडी है, जो भी मैंने आपको आगे स्टोर करवाया था डिटेल, वो सारी डिटेल उनको देनी है, वहाँ पे कंप्लेन दर्ज करवानी है और उनको बोलना है कि आप ये अमाउंट रिटर्न लाने में हमारी कोई मदद कर पाओगे कि नहीं। बैंक आपको इसके अंदर हंड्रेड परसेंट हेल्प करेगा, पर मान के चलो वो हेल्प करने के बावजूद आपकी अमाउंट रिटर्न नहीं आती है, तो आप क्या करोगे? तो आप step number three, step number three के अंदर आपको जो भी भूल से या गलती से या जल्दबाजी में जो भी अमाउंट आपको सामने वाले के अकाउंट में ट्रांसफर हुई है उसका अकाउंट डिटेल वो यूपीआई ऐप के अंदर दिखेगा। तो आपको रिसीवर्स की बैंक के अंदर जाना है, वहाँ जाकर सारी डिटेल देनी है कि भाई ये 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 चीज़ थी, इस दिन मैं ये अमाउंट ट्रांसफ़र किसी और को कर रहा था और आपके आपके एक कस्टमर है उनको ट्रांसफ़र हो गया है, मैंने ऑलरेडी दो जगह कंप्लेन कर दी है, चाहे तो आप वो देख सकते हो, और जो भी आपके पास डेटा था वो पूरा डेटा उनको देना है, वो अपनी तरफ से भी कंप्लेन रेज कर लेंगे और फिर आपकी अमाउंट आपको रिटर्न मिल जाती है। मान के चलो कि ये तीनों स्टेप आपने कर लिए फिर भी आपकी अमाउंट रिटर्न नहीं मिल रही है, तो step number four, step number four में आपको जाना है यूपीआई के फादर के पास, जो है NPCI, National Payment Corporation of India. ये है यूपीआई के फादर जिनके पास से सारी यूपीआई ऐप कंट्रोल होती है। एनपीसीआई पे आपको जाना है और एनपीसीआई की वेबसाइट पे जाके आपको कंप्लेन रेज करनी है। ये कंप्लेन आप अपने सिंपल मोबाइल से इजीली कर सकते हो, जैसा कि आप साइड में देख पा रहे हो। आपको अपना मोबाइल ओपन करना है, उसके अंदर आपको क्रोम ओपन कर लेना है, सिर्फ लिखना है एनपीसीआई। जैसे आप एनपीसीआई खोलोगे एक वेबसाइट आ जाएगी और डायरेक्टली भी आप जा सकते हो, जैसे कि N P C I dot O R G dot in पे भी आप जाकर चेक कर सकते हो। वहाँ पे आपको जाकर क्लिक करना है, उसका पूरा पेज सामने आ जाएगा। उसमें आपको मेन्यू में जाना है, मेन्यू में जाने के बाद उधर आपको दिखेगा what we do, what we do पे जाकर आपको क्लिक करना है। उस पर आप क्लिक करोगे तो नीचे आपको यूपीआई लिखा आएगा, तो यूपीआई पे जाकर आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यूपीआई पे क्लिक करोगे एक पूरा मेन्यू खुल जाएगा। वो यूपीआई पे जैसे आपने क्लिक किया तो आपने देखा सारा मेन्यू साइड में आ गया है। उसमें जो प्लस का आइकॉन दिख रहा है आपको, ये प्लस के आइकॉन पे आपको क्लिक करना है। उसके अंदर आप नीचे जाओगे तो एक लिखा, एक ऑप्शन आपको दिखेगा डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म। डिस्प्यूट का मतलब होता है कि गलती से या भूल से जो आपको ट्रांसफर हुआ है उसका सॉल्यूशन आपको इसके अंदर मिलेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो उसका ऑप्शन ओपन हो जाएगा और आप नीचे जाओगे तो ट्रांजेक्शन, आपको जो ट्रांजेक्शन दिख रहा है उसके बाजू में प्लस आइकॉन है, उस पर आपको क्लिक करना है। उसमें आप फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखोगे कि नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन, मतलब कि अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपको अंदर पूछेगा कि आपने पर्सन टू पर्सन ट्रांसफर कर दिया या पर्सन टू मर्चेंट ट्रांसफर किया है। जो भी आपको आपने किया हो उस वो ऑप्शन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आपको इश्यू सिलेक्ट कर लेना है। इश्यू के अंदर लिखा ही होगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो, incorrect transaction to another account आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे दी हुई सारी जानकारी जो मैंने आपको ऑलरेडी स्टोर करवाई थी, transaction ID, date of transaction, time of transaction, bank, ये सारी डिटेल आपको फिल कर देनी है नीचे तक। नीचे आप लास्ट में देखोगे तो आपका बैंक का अकाउंट स्टेटमेंट भी आपको यहाँ पे अटैच करना होगा और उसके बाद आप सबमिट पर क्लिक कर दोगे तो आपकी कंप्लेन एनपीसीआई के पास रजिस्टर हो गई और अब आपका अकाउंट में से जो भी अमाउंट डिडक्ट हुआ था वो आपको रिटर्न मिल जाएगा फोर्टी एट आवर्स में। मान के चलो कि सारे स्टेप आपने कर लिए, फिर भी आपका कोई सॉल्यूशन नहीं आ रहा, फिर भी आपकी अमाउंट रिटर्न नहीं आ रही है, तो अब आप क्या करेंगे? तो स्टेप नंबर फाइव, अब स्टेप नंबर फाइव के लिए हमको जाना पड़ेगा हमारी ग्रैंडफादर के पास, मतलब के बैंक ऑफ ग्रैंडफादर जो है RBI, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India के पोर्टल पर जाकर आपको कंप्लेन रेस करनी होगी कि भाई हमसे ये ट्रांजैक्शन हुआ था, हमने ये चार जगह पे ऑलरेडी कंप्लेन कर चुके हैं, पर तो अभी हमारी अमाउंट रिटर्न नहीं आ रही है। अब आरबीआई में भी आप ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हो। जस्ट आपको अपना मोबाइल ओपन करना है, उधर क्रोम में लिखना है आरबीआई, और जस्ट आप आरबीआई ओपन करोगे तो नीचे आप देखोगे कंप्लेंट्स, आपको जस्ट कंप्लेन पे क्लिक करना है। पेज ओपन हो गया है, उसमें कंप्लेंट के अंदर आप देखोगे अगेंस्ट आरबीआई, अगेंस्ट आरबीआई पे आप क्लिक करोगे तो एक पूरे सिटी, जितनी भी सिटी है, सारे मेन मेन जो सिटी है उनके नाम ओपन हो जाएंगे। उसमें मान के चलो मेरे केस में अहमदाबाद है, तो अहमदाबाद वाले लिंक पे मैं क्लिक करूंगा तो ये एक पेज ओपन हो जाएगा। उसमें जो आप फर्स्ट देख लो फाइल कंप्लेन, हमको डायरेक्टली वो क्लिक कर लेना है तो आरबीआई का एक पेज ओपन हो जाएगा जिसके अंदर आप जाकर कंप्लेन रेज कर सकते हो। इसके अंदर आपको कैप्चा डालना है, यहाँ पर आप कैप्चा डाल सकते हो और फिर नेक्स्ट करके जो भी मैंने डिटेल आपके पास स्टोर करवाई थी वो सारी डिटेल इसमें अपलोड करने की आएंगी। आप वो अपलोड कर देना और फिर सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप पे आपकी जो कंप्लेन है वो आरबीआई के पास भी चली जाएगी। तो ये जो पांच स्टेप थे वो मैंने आपको जो बताए, अगर वो आप फॉलो करोगे तो आपके जो गलती से ट्रांजेक्शन हुआ है वो अमाउंट आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिल जाएगी। मान के चलो कि ये पूरा ट्रांजेक्शन करने के बाद भी आपकी अमाउंट आ, आ नहीं आती है तो फिर आप क्या करोगे, तो नॉर्मली ये पांच स्टेप करने से एक सौ दस परसेंट आपकी अमाउंट रिटर्न आई जाती है। पर मान के चलो कि नहीं आती है तो फिर उसके लिए कोई अपने सॉल्यूशन नहीं है, सिर्फ आप डायरेक्टली सामने वाले को फ़ोन कर लेना कि भाई अपने भूल से तेरे अकाउंट में मेरी अमाउंट ट्रांसफर हो गई है तो रिटर्न कर सकता है, वो रिटर्न कर देगा। तो आपको ये पांच स्टेप फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नहीं तो आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं है कि पांच स्टेप फॉलो किया और अमाउंट रिटर्न नहीं आई हो। तो सबसे पहले तो आप सामने वाले को फोन कर लेना कि भाई अपने गलती से अमाउंट ट्रांसफर हो गया है तो रिटर्न कर दे। अगर वो कर देता है तो ठीक है, अगर नहीं करता है तो जो मैंने आगे आपको पांच स्टेप दिखाए वो फॉलो कर लेना, तो हंड्रेड परसेंट आपकी अमाउंट रिटर्न आ जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।